दुनिया भर में चल रही महामारी में अपने किए वादे को निभाकर डॉक्टर कोरोना में फ्रंटलाइन में खड़े होकर लोगों का इलाज कर रहे हैं। ऐसे में कई डॉक्टर, नर्स और अन्य मेडिकल स्टाफ इस संक्रमण से मौत भी हो रही है। अमेरिका, यूरोप और भारत समेत कई देशों में ऐसे मामले सामने आए हैं जहां इलाज करते हुए डॉक्टर्स की जान चली गई। वहीं कई जगह ऐसे केस भी सामने आए हैं जहां डॉक्टर्स के पास पीपीई किट यानी पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट किट तक नहीं है। पीपीई की लगातार कमी होती जा रही है। ऐसे में जर्मनी के डॉक्टर्स ने जताया इसका विरोध, वो भी अपने अंदाज में। उन्होंने निर्वस्त्र होकर फोटो कैप्चर करवाए जो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहे हैं। कई देशों में तो डॉक्टरों के पास इलाज के साथ ही अपने बचाव के लिए ज़रूरी उपकरण और संसाधन ही नहीं है, फिर भी वो अपनी जान की बाजी लगाकर लोगों का इलाज कर रहे हैं और इन्हें कोरोना वॉरियर्स कहा जा रहा है। लेकिन अमेरिका, यूरोप और भारत समेत कई देश ऐसे हैं जहां डॉक्टरों के पास पीपीई यानी पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट किट तक नहीं है। पीपीई की लगातार कमी हो रही है, इसलिए जर्मनी के डॉक्टरों ने नया तरीका निकाला है। जर्मनी में कोरोना का इलाज करने वाले डॉक्टरों ने निर्वस्त्र होकर बिना कपड़ों के फोटो शूट करवाए। डॉक्टरों ने इस प्रोटेस्ट का नाम ब्लैंक बेडेनकेन रखा है। प्रोटेस्ट के अपने इस तरीके से डॉक्टर दुनिया को ये बताना चाहते हैं कि सुरक्षा कपड़ों यानी कि पीपीई किट के बिना वो किसी का इलाज और उसकी जान की सुरक्षा कर रहे हैं। इस अभियान में शामिल एक डॉक्टर की माने तो नग्नता इस बात का प्रतीक है कि हम सुरक्षा के बिना कमजोर हैं और हम अभी भी अपनी टीम के साथ इस अभाव में काम कर रहे हैं जो कि हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। यहाँ तक कि जर्मनी में पीपीई का अभाव बढ़ता जा रहा है। डॉक्टर्स को ग्लव्स और मास्क, चश्मा जैसी मूलभूत चीज़ों के लिए रोज मशक्कत करनी पड़ रही है। ऐसे में इन डॉक्टर्स ने विरोध जताकर दुनिया के सामने ये बात रखी कि आखिर पीपीई के बिना एक डॉक्टर कैसे इस वायरस से बिल्कुल निर्वस्त्र होकर लड़ रहा है। खबरों के मुताबिक ये बात सामने आई है कि कुछ अस्पतालों से पीपीई किट चुरा भी ली गई है। अस्पतालों में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। देश की बात करें तो इस महामारी के फैलने से पहले देश में पीपीई कवर ऑल्स की सालाना खपत पचास हजार थी। विशेषज्ञों के अनुसार संक्रमण की वजह से अब रोज एक लाख से ज्यादा पीपीई किट की जरूरत है। जब कोरोना का संक्रमण बढ़ना शुरू हुआ था तब WHO ने चेताया था कि दुनिया भर में पीपीई की कमी है, लेकिन भारत ने 19 मार्च को इसके निर्यात पर रोक लगाई। हालांकि देश में 30 जनवरी को पहला संक्रमित मिलने के अगले ही दिन सरकार ने पीपीई का निर्यात रोक दिया था, लेकिन 8 फरवरी को फिर से मास्क और ग्लव्स का निर्यात शुरू कर दिया। संयुक्त सचिव कपड़ा मंत्रालय निहार रंजन दास बताते हैं कि वर्तमान में रोज 12,000 पीपीई किट और एक लाख पच्चीस हजार एन नाइन्टी फाइव मास्क बन रहे हैं। 25 अप्रैल तक रोज 30,000 पीपीई किट बनने की उम्मीद है। डॉक्टर्स को एक दिन में 3 बार पीपीई किट्स बदलनी पड़ती है। अनुमान है कि देश में रोज कम से कम 1 लाख पीपीई किट की जरूरत है, क्योंकि डॉक्टर्स के अलावा आइसोलेशन वार्ड के स्टाफ और टेस्टिंग और सैंपलिंग में जुटे लोगों को भी इसकी जरूरत है। देश सहित पूरी दुनिया में डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ पीपीई किट की कमी से जूझ रहा है।
इसलिए डॉक्टर्स का ये प्रदर्शन करना वाजिब सी बात है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि डॉक्टर का ये प्रोटेस्ट आपको सही लगता है या नहीं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.